Castor oil जिसे हम कहते हैं अरंडी का तेल, कॉमनली हमें अवेलेबल है, कॉमनली मिल जाता है। और हम जानते हैं कि पुराने ज़माने से अरंडी के तेल का इस्तेमाल लोग करते थे। बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है, बहुत ही फ़ायदेमंद आपके हेल्थ के इशू में इसका इफ़ेक्ट हमें देखने मिलता है। इसीलिए castor oil के क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं, आपके हेल्थ को मिल सकते हैं, यही इस वीडियो में मैं विस्तार से बताने वाला हूं। इसीलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी इस युट्यूब चैनल पर। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं अरंडी के तेल के, यही आज हम समझने वाले हैं ताकि आपके लिए ये बहुत ही चमत्कारी साबित हो। सो, पहला जो फ़ायदा इसका है वो है आपके चेहरे के लिए। जी हाँ, चेहरे के लिए तथा त्वचा को साफ करने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अरंडी का जो तेल होता है इसको अगर आप नारियल तेल के कुछ बूंदों के साथ मिलाते हैं और फिर इसे आप अपने चेहरे पर अगर लगाते हैं तो आपके चेहरे के काले धब्बे भी गायब हो सकते हैं। आपके चेहरे पे इससे काफ़ी फ़ायदा आपको दिख सकता है, काले धब्बे मिट सकते हैं। साथ ही अगर आपको पिंपल्स की समस्या है, एक्नेज है, मुहासे जिसे हम कहते हैं, इस तरह की अगर कोई समस्या है, या फिर आपके चेहरे पे डार्क सर्कल्स है, आपकी स्किन डार्क हो चुकी है, तो इन सभी तकलीफ़ों में आपको ये बहुत ही अच्छा फ़ायदा दे सकता है। लेने का तरीका मैंने आपको बता दिया। अरंड के तेल को ऑयल के साथ, कोकोनट ऑयल के साथ मिक्स करना है कुछ बूंदों को, और फिर आप अपने चेहरे पे इसे रात को सोते वक्त लगा सकते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण फ़ायदा इसका है वो है आपके बालों के लिए। जी हाँ, बालों के लिए सर्वोत्तम दवा है ये। बालों की काफ़ी समस्याओं में इसे प्रयोग किया जाता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं या फिर आपके बालों में रूखापन है, डैंड्रफ है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके बाल घने होंगे, लंबे होंगे और ये बहुत ही अच्छा फ़ायदा आपको मिलेगा, आपके बाल चमकदार भी बनेंगे। तो बालों के सभी समस्याओं के लिए आप अरंडल तेल बालों में लगा सकते हैं, ये काफ़ी गुणकारी है। तीन नंबर पर है आपके कब्ज़ की समस्याओं के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जी हाँ, आजकल हम आम तौर पर देखते हैं काफ़ी लोगों को डाइजेशन की समस्या है, अपच की समस्या है, कब्ज़ की समस्या है, तो ये नेचुरल तरीके से आपके पेट को साफ करने का काम करता है, सर्विसिंग का काम करता है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या काफ़ी दिनों से है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि किसी भी प्रकार की लैक्सेटिव लेने की बजाय आप पहले castor oil लें, अरंडे का तेल आप लें। कैसे लेना है इसे? आप रात को सोते वक्त दो चम्मच अरंडे का तेल गुनगुने दूध में या फिर गुनगुने पानी में ले सकते हैं रात को सोते वक्त। बच्चों में अगर डाइजेशन का प्रॉब्लम है, बच्चों में अगर पेट की समस्या है तो उनको भी आप आधा चम्मच दे सकते हैं, लेकिन पहले अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए ताकि और कुछ इससे नुकसान बच्चों को ना हो।
क्योंकि हमें पता है कब्ज़ ही काफ़ी बीमारियों की जड़ है। पाइल्स, फिशर, फिस्चुला के जैसे काफ़ी पेशेंट्स मैं रोज़ाना देखता हूँ और मेरे काफ़ी पेशेंट्स को मैं ये रेगुलरली सजेस्ट करता हूँ कि वो castor oil ले, इससे उनका डाइजेशन अच्छा हो जाता है। आगे चल के जो बीमारियाँ आने वाली है, पाइल्स की समस्या कैसे होती है? पाइल्स यानी कि आपके लैट्रिन की जगह पर जब बार-बार प्रेशर आता है, आपको जब कब्ज़ रहता है, काफ़ी दिनों तक आपको कंस्टिपेशन रहता है, उससे आपकी लैट्रिन की जगह की जो नसें होती है वो फूल जाती है और वो बाहर आने लगती है, जिसे हम एक्सटर्नल पाइल्स कहते हैं। अंदर फूल जाती है, इंटरनल पाइल्स कहते हैं। तो पाइल्स के जैसे समस्याओं में भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। जी हाँ, हमारा नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट जो है वो है पाइल्स से अगर आपको छुटकारा पाना है तो आपको अरंडी के तेल का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। पाइल्स का मुख्य कारण अगर कुछ है तो वो है आपका कब्ज़। सो कब्ज़ बहुत दिनों तक है, आपने ध्यान नहीं दिया, क्योंकि इससे आपको कोई तकलीफ होती नहीं है, इसलिए आप सह लेते हैं, या फिर थोड़ा सा बेचैनी होती है, लोग बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन आगे चल के यही कब्ज़ आपको पाइल्स तक भी पहुंचा सकता है। और इसीलिए अगर आप पाइल्स से छुटकारा पाना चाहते हैं, कब्ज़ की शिकायत पूरी तरह से दूर करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी अतड़ियों पे जो सूजन आती है, अंदर से जो इन्फ्लामेशन होती है वो भी कम हो, आपको लैट्रिन के लिए बहुत देर तक ना बैठना पड़े, बहुत प्रेशर ना लगाना पड़े, क्योंकि अगर आप प्रेशर लगाएंगे तो बवासीर की समस्या होगी, फिशर की समस्या होगी, फिस्चुला की समस्या होगी। काफ़ी पेशेंट्स मैं रोज़ाना इसके देखता हूँ। होम्योपैथी में पाइल्स, फिशर और फिस्चुला के लिए तथा कब्ज़ के लिए बहुत ही अच्छा इलाज है। इससे आप पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं, पाइल्स की समस्या पूरी तरह से ठीक हो सकती है। सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप होम्योपैथिक मेडिसिन भी ज़रूर ट्राई करें। आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है। Castor oil का पांचवा फ़ायदा, यह आपके पेट की चर्बी को कम कर सकता है। जी हाँ, हरे रंग की 20 से 25 ग्राम जड़ अगर आप लेते हैं और इसे अच्छे से आपको धोना है, इसे कूटना है, अब 200 मिली पानी में इसे पकाना है और फिर जब 50 मिली रह जाए तब इसका आप सेवन कर सकते हैं। ऐसा माना गया है कि इससे पेट की जो चर्बी है वो भी कम हो जाती है। छठा इसका फ़ायदा है, ये castor oil जो है मॉइस्चराइज़र करके भी काम करता है। जी हाँ, मॉइस्चर को शरीर में रोक के रखने का काम castor oil करता है, अरंडे का तेल करता है। एक बूंद अगर आप castor oil लेते हैं और अपने शरीर पे इसे लगाते हैं, हाथ पे लगाते हैं, या फिर कोकोनट ऑयल में इसे मिक्स करके अगर आप अपने पूरे बॉडी पे लगाते हैं, शरीर पे लगाते हैं, तो ड्राइनेस रोकने का ये काम करेगा। मॉइस्चर आपके बॉडी में बना रहेगा और इससे आपकी स्किन भी हेल्दी रहेगी। तो ये काम भी आप कर सकते हैं। सातवां लेकिन बहुत ज़बरदस्त इसका जो बेनिफिट है वो ये है कि castor oil सूजन के लिए बहुत बढ़िया दवा है। जी हाँ, इसमें रिचिनोलिक एसिड होता है। इस रिचिनोलिक एसिड का काम क्या होता है, ये एंटी इन्फ्लामेटरी है और इसीलिए काफ़ी पेशेंट्स यूज़ करते हैं। काफ़ी लोगों को आपने देखा होगा, स्पेशली ओल्ड एज पीपल जो है, अगर उनको जोड़ों का दर्द है उसमें ये यूज़ करते हैं। सो काफ़ी रूमेटिक एलिमेंट जो है, अर्थराइटिस की जो तकलीफ़ें होती है, वात की शिकायतें हम जिसे कहते हैं, सूजन आता है हाथों पे, घुटनों पे, कमर पे, तो उस जगह पर आप castor oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे हल्के हाथ से आप मसाज कर सकते हैं, मालिश कर सकते हैं, इससे सूजन भी कम होगी, दर्द भी कम होगा। लेकिन बहुत ज़्यादा अगर सूजन है, इन्फ्लामेशन है, तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए और इसे लगाते वक्त रगड़ना नहीं है, घिसना नहीं है, ताकि और दर्द ना बढ़े। इसका आठवां मुख्य फ़ायदा, ये काफ़ी स्किन की बीमारियों में फ़ायदेमंद है। जी हाँ, रूखापन स्किन का कम करती है। इसी तरह से एक बीमारी होती है जिसका नाम है सोरियासिस। सोरियासिस में क्या होता है, स्केलिंग्स होती है, ड्राइनेस होती है, चमड़ी सूख जाती है। उसमें भी आप castor oil को बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी प्रमाण में इससे आपको फ़ायदा होगा। स्केलिंग से जो आपको तकलीफ़ होती है, खुजली आती है, वो भी इससे कम हो सकती है। तो इतने सारे बेनिफिट्स castor oil के हैं और ये अपने घर के आसपास मिलने वाली सिंपल सी मेडिसिन है जिससे बहुत ज़्यादा कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होते। जी हाँ, ओवर यूज़ अगर आप करेंगे, ज़्यादा अगर इसका यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली कुछ तकलीफ़ें हो सकती है, उसके बारे में भी आपने समझना चाहिए। साथ ही आपको कौन सी बीमारी है ये भी आपने अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिलके चेकअप ज़रूर करवाना चाहिए ताकि निदान अच्छे से हो, आपको बीमारी का पता चले। बहुत बार बीमारी की तरफ ध्यान न देने की वजह से बीमारी बढ़ जाती है। सो बहुत अच्छा ये घरेलू नुस्खा मैंने आपको बताया है। आशा करता हूँ ये आपको बहुत पसंद आया होगा। अपने फैमिली मेम्बर्स तथा दोस्तों तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।